बना रहा है ये, आप देख सकते हैं, देख सकते हैं। तो इसको कभी भी आप इस तरीके से दोनों इसके जो क्लैंप हैं उनको लड़ाएं नहीं, क्योंकि अगर आप उनको इस तरीके से शॉर्ट करेंगे तो जो आपके यहाँ पर ये डायोड लगे होते हैं ये वाले। हेलो दोस्तों, khempur repair YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे पास में है 12 volt 10 ampere battery charger और इस चार्जर को देखकर आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है स्टेबलाइज़र। तो दोस्तों ये कोई स्टेबलाइज़र नहीं है, ये आप देख सकते हैं कि ये चार्जर है, क्योंकि यहाँ पर एम्पियर मीटर लगा है। असल में क्या है कि जिस भी मैकेनिक ने या जिस भी भाई ने इसे बनाया है तो हो सकता है कि उन्हें बॉडी ना मिल पाई हो चार्जर की, तो उन्होंने स्टेबलाइज़र की जो ये कैबिनेट होती है इसमें ही बना दिया है। हालांकि आज हम इस पर बात नहीं करने वाले हैं कि इसको कैसे बनाया, क्यों बनाया। आज हम बात इस पॉइंट पर करेंगे कि इसमें आ गई है एक प्रॉब्लम, ये बिल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा है। तो आज हम देखेंगे कि इसमें क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ये वर्क नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से ये बैटरी को चार्ज नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रोटरी आ गई, मेन का इंडिकेटर आ गया, इधर हमारा आ गया एम्पियर मीटर। अगर हम इसके बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टेबलाइज़र के सॉकेट हैं, मगर इसमें स्टेबलाइज़र नहीं है, तो इसलिए सॉकेट को खाली छोड़ दिया गया है। यहाँ पर एक इसका ऑन ऑफ का स्विच है और इसके साथ में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कुछ इस तरह के इसके क्लैंप हैं, ठीक है, जो कि हमारी बैटरी पर लगते हैं। तो इससे आप 12 वोल्ट की कोई भी बैटरी चार्ज कर सकते हैं। अगर इसके आउटपुट की बात करूं तो लगभग सिक्स सिक्स सेवन एम्पियर तक ये एवरेज फर्स्ट क्लास चार्जिंग करता है। आप इससे कुछ भी चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पर इसकी मेन लीड है। सबसे पहले हम इसको लगाएंगे पावर में और पावर में लगाकर हम देखेंगे कि इसमें क्या दिक्कत है, क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से इसमें पावर नहीं आ रही है। तो इसका जो मेन लीड है उसको मैं लगा देता हूँ सीरीज़ पर। सीरीज़ पर लगाने के बाद हमारी सीरीज़ ग्लो नहीं हुई है, स्विच ऑन है, ठीक है। इधर भी इंडिकेटर बिल्कुल भी शो नहीं कर रहा है। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूं, आप इस वीडियो कंप्लीट देखें जिससे कि आपको इस या फिर किसी भी तरह के चार्जर को रिपेयर करने की पूरी नॉलेज मिल जाए। तो सबसे पहले तो सीरीज़ पे है, इसलिए हम इसकी चिमटी को, जो ये क्लैंप है, इनको लड़ाकर देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर इसमें कोई पावर नहीं आ रही है, ठीक है। ये डीसी वोल्ट होते हैं, इनको आप हाथ से पकड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब दोस्तों हम इसको यहाँ पर ओपन करने वाले हैं। ओपन जो इसके ये साइड के स्क्रू हैं उनको निकालेंगे और इसके साथ ही यहाँ पर एक चीज़ आप देख सकते हैं कि इसमें एक लेग जो है ये वाला वो भी नहीं है, ठीक है। तो हम वो भी लगाएंगे, पहले हम इसको ओपन कर लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर इसकी कैबिनेट जो है उसको हमने अलग कर दिया है और आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह का हमारा ये Battery charger है। आप देख सकते हैं कि इसके कनेक्शन बहुत ही बढ़िया तरीके से किए हुए हैं और यहाँ पर सोल्डिंग वगैरह प्रॉपर हुई हुई है। आप देख सकते हैं कहीं भी यहाँ पर लूजिंग नहीं है और ना ही जो इसकी कॉइल है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो ख़राब भी नहीं है। देख सकते हैं अच्छी कंडीशन में है। अगर हम इस तरफ की बात करें तो यहाँ पर इंडिकेटर भी ठीक से लगा हुआ है और रूटरी के कनेक्शन भी ठीक हैं। अभी रूटरी को घुमाकर देखते हैं तो रूटरी सही तरीके से वर्क कर रही है और इसका स्विच भी देखने से देखिए कि जला हुआ नहीं लग रहा है। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है कि इसमें फ़िलहाल कोई प्रॉब्लम तो लग नहीं रही है, लेकिन फिर भी ये वर्क नहीं कर रहा है, काम ये नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले हमें इसकी जो मेन लीड है इसको चेक करना होगा। इसको चेक करने के लिए हमें लेना होगा सीरीज टेस्टिंग बोर्ड को। इस तरह की मैंने मेन लीड को ले लिया है और इसको मुझे लगा देना है सीरीज़ पर, ठीक है। तो मैंने सीरीज़ पर लगा दिया है। आप ध्यान रखें कि इसको डायरेक्ट ना लगाएं और आप इस चार्जर को तभी रिपेयर करें जब आपसे थोड़ा बहुत लाइट का काम आता हो या फिर आप कोई मैकेनिक हो। अगर आपसे काम नहीं आता है तो फिर आप इस तरह के चार्जर को रिपेयर ना करें, आप इस वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं, ये वीडियो आपके लिए नहीं है। इसमें देखिए यहाँ पर पावर आ रही है हमारी सीरीज़, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उसका इफेक्ट पड़ रहा है, सीरीज़ ग्लो हो रही है। देखिए जो मेन लीड की वायर है ना वो कुछ इस तरह से आई है। एक वायर जो है मेन लीड की, ये वाली मेन लीड है हमारी, ये आप देख सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा पास से, देखिए यहाँ पर ये मेन लीड आई है और ये कहाँ को घूम कर आई है, यहाँ पर, ठीक है। तो मेन लीड की जो वायर है, एक वायर तो यहाँ पर इस पोल पर आई है रूटरी पर, ठीक है, एक यहाँ आई है और दूसरी वायर कहाँ आई है, स्विच पे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर और यहाँ पर पावर देखेंगे कि मेन लीड में आ रही है या नहीं आ रही है। उसके बाद हम ये देखेंगे कि स्विच से पावर आउटपुट हो रही है या फिर हमारे रूटरी से पावर आउटपुट हो रही है या नहीं, या तो स्विच ख़राब है या रूटरी ख़राब है। अगर ये दोनों चीज़ें ख़राब नहीं होंगी तो फिर हमारी कॉइल में प्रॉब्लम हो सकती है। कभी-कभी कॉइल क्या है कि अंदर से शॉर्ट हो जाती है, देखने से सही लगता है, ट्रांसफार्मर जला हुआ नहीं लगता है, लेकिन कॉइल अंदर से ख़राब हो जाती है। मैं इस पर लगा लेता हूँ इस लेग पर, ठीक है। आप देखते हैं स्विच पर, तो स्विच पे तो पावर आ गई है, मतलब हमारी सीरीज़ यहाँ पर काम भी कर रही है और आप देख सकते हैं स्विच स्पार्क भी कर रहा है, है कि नहीं। चलिए अब ये देखते हैं कि इस पर पावर आ रही है इस लीड से या नहीं। तो देखिए इस पर पावर नहीं आ रही है, क्यों? क्योंकि हम ये वाली लीड चेक कर रहे हैं। अब हमें इसको चेक करना है तो इस पर हमें लगाना होगा, ठीक है। तो इस पर लगाते हैं, यहाँ पर भी पावर आ रही है। इसका मतलब दोस्तों क्या है कि मेन लीड जो है हमारी वो ठीक है, इसमें प्रॉब्लम नहीं है। अब हम इसके आगे चेक करेंगे दोस्तों। दोस्तों इसके आगे चेक करने के लिए एक वायर आपको यहाँ लगाना है सीरीज़ की, और इसकी जो दूसरी वायर है वो आपको स्विच पर पहले तो लगा के देखना है। तो देखिए यहाँ पर पावर नहीं आई, ऊपर वाले लेग पे पावर नहीं आई, जबकि स्विच हमारा ऑन है, अभी ऑफ है, अब ऑन है, ठीक है। तो इसके लिए अब आपको नीचे वाले पिन पर लगाना है। तो देखिए नीचे वाले पिन पर हमने लगाई और हमारा जो स्पार्क है वो होने लगा, मतलब हमारा जो चार्जर है वो काम कर रहा है और यहाँ पर इंडिकेटर जो है वो भी आप देख सकते हैं कि वो यहाँ पर ग्लो हो गया। इसका मतलब दोस्तों ये है कि हमारा जो ये स्विच है चार्जर का, ये वाला, ये ख़राब है। अगर ये ख़राब नहीं होता तो फिर हम रोटरी को भी एक बार ज़रूर चेक करते। तो आपने देख लिया कि सिर्फ इसमें स्विच की प्रॉब्लम है। पहले मैं स्विच को चेंज करूँगा, उसके बाद आपको मैं एक चीज़ और बताऊँगा। स्विच के कनेक्शन आपको वैसे ही लगाना है जैसे इसमें है। ये अंदर की तरफ को पिघल कर बैठ गया है, ठीक है। और ये स्विच भी आप देख सकते हैं कि ज़्यादा अच्छी कंपनी का नहीं है, कुछ इस तरह का ये स्विच है, ठीक है। इसकी जगह पर हम लगाने वाले हैं इस टाइप का रॉयल स्विच, और ये स्विच जो है आप देख सकते हैं कि अच्छी क्वालिटी का है और ये काफ़ी अच्छा वर्क करता है। ये सिक्स एम्पियर का स्विच होता है। अच्छी तरह से इसका लेग भी लगा दिया और इसका स्विच भी चेंज कर दिया। इसको अब मैं डायरेक्ट लगा देता हूँ, ठीक है, एसी वोल्ट पर। तो मैंने इसको लगा दिया और यहाँ पर इसमें पावर आ चुकी है, आप देख सकते हैं। इसका जो मीटर है वो अभी नहीं चल रहा है, उसकी वजह ये है क्योंकि अभी हमने इसको बैटरी से कनेक्ट नहीं किया है। जब हम इसको बैटरी से कनेक्ट करते हैं तो ये कुछ इस तरह से चलता है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। देखिए कि ये किस तरह से चलता है, ठीक है। हम इसको बैटरी से कनेक्ट करेंगे तो इसकी जो सुई है वो ऊपर को आ जाती है कुछ इस तरह से, देखिए आप देख सकते हैं। और अभी इसको मैंने सीरीज़ पर लगाया, डायरेक्ट नहीं लगाया। अगर मैं इसको डायरेक्ट लाइट पर लगाऊंगा तो इसकी सुई टेन एम्पियर पे आ जाएगी, जिससे इसके डायोड ख़राब हो सकते हैं। तो चलिए मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको। देखिए, देखिए कितनी पावर बना रहा है ये, आप देख सकते हैं, देख सकते हैं। तो इसको कभी भी आप इस तरीके से दोनों इसके जो क्लैंप हैं उनको लड़ाएं नहीं, क्योंकि अगर आप उनको इस तरीके से शॉर्ट करेंगे तो जो आपके यहाँ पर ये डायोड लगे होते हैं, ये वाले चौवन ज़ीरो आठ, तो ये डायोड जो हैं वो शॉर्ट हो जाते हैं और ख़राब हो जाते हैं। इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है। और इसके तार जो है ना, ये क्लैंप ये उल्टे नहीं लगाना है, ये प्लस पर प्लस और माइनस पर माइनस लगाना। अगर आप उल्टे लगाएंगे तब भी आपका जो चार्जर है वो ख़राब हो जाएगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि अब आपको चार्जर की सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन पता चल गया होगा। अगर आपके चार्जर में कोई और प्रॉब्लम है जो कि आपकी समझ में नहीं आ रही तो आप मुझे कमेंट करें या फिर Instagram पर डीएम करें, मैं आपके डीएम का रिप्लाई ज़रूर करूंगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को आप लाइक शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। यहाँ पर आपको ऐसे ही अच्छे अच्छे नॉलेजेबल वीडियो मिलते रहते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।